Rajasthan police constable और सीईटी जैसी तैयारी करने वाले राजस्थान के सभी अभ्यर्थियों का इस वीडियो पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों फिलहाल तो ये वीडियो Rajasthan Police constable भर्ती परीक्षा हेतु बनाई गई है, लेकिन आप अगर राजस्थान की पुलिस भर्ती के अलावा किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हो जिसमें rajasthan gk पूछा जाता है, यह वीडियो आपके लिए शानदार साबित होने वाली है, क्योंकि rajasthan gk का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसका नाम है संत एवं संप्रदाय। उससे संबंधित मैं टॉप 25 प्रश्नों का व्याख्या सहित आपके सामने टेस्ट लूंगा। आपको 25 प्रश्नों के हल बताने हैं, सिर्फ आपको हल बताने हैं, उनकी व्याख्या मेरे हाथ में है। ठीक है, आपको 25 प्रश्नों का हल बताना है। देखते हैं आपके 25 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही होते हैं। Rajasthan police constable भर्ती परीक्षा के लिए यह वीडियो रामबाण साबित होने वाली है, क्योंकि संत एवं संप्रदाय से संबंधित Rajasthan police constable भर्ती परीक्षा में एक प्रश्न अवश्य पूछा जाता है। तो चलिए बिना किसी विलंब के आज की शानदार वीडियो को शुरुआत करते हैं। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने किसी सगे संबंधी यार मित्र को इस वीडियो को कृपया करके शेयर जरूर करना, ताकि उनको भी ऐसी वीडियो मिल सके। Thank you, धन्यवाद। चलते हैं, शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न मेरे प्यारे साथियों आपके सामने उतर चुका है मैदान में। पहला प्रश्न है कि वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? बता दीजिए दोस्तों, बता दीजिए वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है। दोस्तों यह प्रश्न फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम जो अपनी 11 दिसंबर 2022 को हुई थी, शिफ्ट नंबर सेकंड में प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, और सभी के सभी प्रश्न किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। मैं आपको फालतू बातें नहीं बताता, जो प्रश्न पूछी जाती है वही इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगी। तो वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है प्यारे साथियों? आप सबको पता है वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है। अगर आपको नहीं पता तो कोई बात नहीं है, मैं बता दूंगा। गौरी बाई किसको कहा जाता है दोस्तों? गौरी बाई को। गौरी बाई को वागड़ की मीरा कहा जाता है। ठीक है, इनके अलावा आपको ध्यान रखना है कि राजस्थान की दूसरी मीरा किसे कहा जाता है? तो राजस्थान की दूसरी मीरा प्यारे साथियों राना बाई को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? राना बाई को कहा जाता है राजस्थान की दूसरी मीरा। ठीक है, चलिए राजस्थान की राधा आपसे पूछ सकता है। राजस्थान की राधा दोस्तों मीराबाई को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? मीराबाई। वही मीराबाई, बिल्कुल वही मीराबाई। आपके नाम याद आ गया, आपको शकल भी याद आ गई होगी। ठीक है, चलिए आगे पूछ सकता है कि वागड़ का धनी किसे कहा जाता है? तो संत मावजी को वागड़ का धनी कहा जाता है। किसको? संत मावजी को वागड़ का धनी कहा जाता है प्यारे साथियों। ठीक है, चलें तो चलिए अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। अगला प्रश्न भी इसी प्रकार का है कि धन्ना भगत के गुरु कौन थे? अरे धन्ना भगत के गुरु कौन थे दोस्तों? धन्ना भगत के गुरु कौन थे? इनमें से ऑप्शन चार हैं, कबीर, नानक, रामानंद, नामदेव। ऑप्शन चार हैं, लेकिन अब अगर आप वर्तमान में, भविष्य में, ठीक है, कोई भी एग्जाम दोगे तो आपको ऑप्शन पांच देखने को मिलेंगे। आरपीएससी की फिलहाल जितनी वैकेंसी है उनमें पांच ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। शायद कर्मचारी चयन बोर्ड भी ऐसा कर देगा। ठीक है, तो पांच ऑप्शन मिलेंगे, जिनमें से पांचवा ऑप्शन आपको तब भरना है प्यारे साथियों जब आपको किसी भी प्रश्न का, उस प्रश्न का जवाब नहीं आता है, तब आपको भरना है पांचवा ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, ये प्रश्न के उत्तर तो दे दें। धन्ना भगत के गुरु कौन थे? तो धन्ना भगत के गुरु प्यारे साथियों कौन थे? धन्ना भगत के गुरु कौन थे बता दीजिए। तो रामानंद थे। कौन थे? रामानंद अपने धन्ना भगत के गुरु थे। अब भाई गुरुजी ये धन्ना भगत कौन है? तो चलिए बता देते हैं।
दोस्तों धन्ना भगत एक जाट, जाट यानी कि जाट जो जाति होती है, जाट से संबंधित थे, ठीक है, जाट थे, ठीक है, मतलब चौधरी थे, ठीक है, धन्ना भगत जाट थे। और कहाँ के जाट थे? धवन, धवन टोंक के जाट थे। कहाँ के थे? धवन टोंक के जाट थे, धवन टोंक के जाट थे, ठीक है। और राजस्थान को छोड़कर बनारस चले गए, किन के चक्कर में? रामानंद के शिष्य बनने के चक्कर में, ठीक है। बनारस को यानी कि राजस्थान को छोड़कर बनारस चले गए तथा रामानंद के शिष्य बन गए, ठीक है, रामानंद के शिष्य बन गए। इनका पैनोरमा है दोस्तों, कहाँ पे है इनका पैनोरमा? धुवन टोंक, यानी कि धुवन टोंक, सॉरी धुवन टोंक में है, धवन नहीं, धवन भी आ जाता है कई बार, लेकिन धुवन टोंक में इनका पैनोरमा है जहां के ये निवासी थे, ठीक है। और जो गुरु ग्रंथ साहिबा है, सिखों का जो धार्मिक ग्रंथ है गुरु ग्रंथ साहिबा में इनके तीन शब्द सम्मिलित हैं, यानी कि इनके द्वारा धन धन्ना भगत के, जो धन्ना भगत हैं इनके द्वारा गुरु ग्रंथ साहिबा में इनके द्वारा ही तीन शब्द सम्मिलित किए गए थे, ठीक है। ये बातें आपको यहां से पता होनी चाहिए। चलिए इसके अलावा अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो तीसरा प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है और तीसरा प्रश्न कह रहा है कि राजस्थान की दूसरी मीरा संत रानाबाई का जन्म कहाँ हुआ था? बिल्कुल रानाबाई के बारे में अपन जानते हैं इतना तो कि राजस्थान की दूसरी मीरा है। क्या है? राजस्थान की दूसरी मीरा है। लेकिन रानाबाई का जन्म आपसे पूछ सकता है तो आपको जन्म बताना है प्यारे साथियों, जन्म बताना है दोस्तों हरनावा में। कहाँ पे हुआ था? हरनावा में। हरनावा में इनका जन्म हुआ था। अरे सर हरनावा कहाँ पे है? तो हरनावा दोस्तों प्यारे साथियों नागौर में है। कहाँ पे है? नागौर में है। कहाँ पे है? नागौर में है। और रानाबाई को राजस्थान की दूसरी मीरा कहा जाता है। बिल्कुल हरनावा में इनका जन्म हुआ था, बिल्कुल ठीक है। एक बात और याद रख लेना, 1570 ईस्वी में हरनावा में जीवित समाधि ली थी इन्होंने। किन्ने? किसने? रानाबाई ने। रानाबाई ने 1570 ईस्वी में, कब? 1570 ईस्वी में जीवित समाधि ली थी, ठीक है, ठीक है। और ये सगुण परंपरा की कृष्ण भक्त रही हैं, सगुण परंपरा की कृष्ण भक्त रही है रानाबाई, सगुण परंपरा की कृष्ण भक्त रही है रानाबाई, ठीक है। चलिए तो चलिए चौथा प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। चौथा प्रश्न कह रहा है कि धोली धूप, धोली धूप राजस्थान के किस संत से संबंधित है? धोली धूप राजस्थान के किस संत से संबंधित है? बिल्कुल पूछ सकता है, एग्जामिनर क्या है वो किसी भी हालत में कहां से भी प्रश्न उठाकर पूछ सकता है, आपको बताना है धोली धूप राजस्थान के किस संत से संबंधित है। तो दोस्तों संत जो संत लालदास है ना, संत लालदास जी से संबंधित है धोली धूप, ठीक है। धोली धूप, अरे धोली धूप ये जगह का नाम है, धोली धूप जगह का नाम है। और धोली धूप संत लालदास जी संबंधित है। संत लालदास जी आपको पता है अलवर जिले के थे। कहाँ के थे? अलवर जिले के थे। कहाँ के थे? अलवर जिले के थे। इसी प्रकार अलवर के एक और थे, याद आ रहा है, डेरा के, डेरा के, डेरा के कौन थे? चरणदास जी। कौन थे? चरणदास जी डेरा के थे। और डेरा कहाँ पे है? अलवर में है। तो अलवर के दो संत को आप याद रखना, एक तो लालदास जी और एक चरणदास जी। इनका संबंधित स्थल कौन सा है? लालदास जी का तो धोली धूप है और चरणदास जी का डेरा है, ठीक है। चलिए तो चलिए, चलिए तो चलिए पांचवा प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है कि चोपड़ा नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? चोपड़ा नामक, चोपड़ा नामक ग्रंथ, प्यारे साथियों चोपड़ा, तो चोपड़ा तो अपने संत मावजी से संबंधित है, संत मावजी से संबंधित है चोपड़ा, ठीक है, चोपड़ा संत मावजी से संबंधित है। चलिए संत मावजी के बारे में जानते हैं। तो राजस्थान में जो निष्कलंकी संप्रदाय है, नाम तो सुना होगा निष्कलंकी संप्रदाय, बिल्कुल सुना है सर, पढ़ा है, खूब पढ़ा है, ठीक है। तो राजस्थान में निष्कलंकी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? मावजी को पांच ग्रंथों का रचयिता माना जाता है। इनको निष्कलंकी संप्रदाय के पांच ग्रंथों का क्या माना जाता है? पांच ग्रंथों का क्या माना जाता है? पांच ग्रंथों का रचयिता माना जाता है, राइटर माना जाता है, ठीक है। ये वाद विवाद की शैली में लिखे गए थे और जो पांच ग्रंथ थे ये वाद विवाद की शैली में लिखे गए थे, लिखे गए थे, जिन्हें क्या कहा जाता है? जिन्हें ही चोपड़ा कहा जाता है। वाद विवाद शैली में लिखे गए थे, वाद विवाद शैली में लिखे गए थे और वाद विवाद शैली में लिखे जाने के कारण ही इन पांच ग्रंथों को चोपड़ा कहा जाता है। याद रहेगा, याद रहेगा, बिल्कुल सर याद रहेगा, ठीक है। इनमें छंदों की संख्या बता देता हूं, छंदों की संख्या बहत्तर लाख छियानवे हजार बताई गई है। चोपड़ा नामक ग्रंथ के अंदर, चोपड़ा नामक ग्रंथ के अंदर छंदों की संख्या बहत्तर लाख छियानवे हजार बताई गई है, ठीक है। और ये दीपावली के दिन बाहर निकाले जाते हैं। चोपड़ा नामक ग्रंथ कब निकाले जाते हैं? दीपावली, दोस्तों दीपावली, दीपों की पंक्ति, ठीक है, दीपावली के दिन बाहर निकाले जाते हैं, दीपावली के दिन बाहर निकाले जाते हैं, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। छठा प्रश्न कह रहा है प्यारे साथियों कि निम्नलिखित में से कौन दादू दयाल जी का शिष्य नहीं है? नहीं पूछ रहा है, नहीं पूछ रहा है। चलिए बता देते हैं भाई, हमें तो पढ़ा है, हमने तो पढ़ा है, आप आपकी जाने, ठीक है। सुंदर दास जी तो इसके दादू दयाल जी के शिष्य थे। अच्छा जी, चलिए तो चलिए, सुंदर दयाल तो इसके से, सॉरी सुंदर दास जी तो इसके थे, गरीब दास जी भी थे और रज्जब जी यानी कि संत रज्जब भी थे, ठीक है। और एक ऑप्शन कहाँ गायब हो गया, ये रहा। चलिए तो लाल दास जी, मुझे तो नहीं लगता लाल दास जी, लाल दास जी दादू दयाल जी के शिष्य थे, नहीं थे। दादू दयाल के शिष्य, दादू दयाल के शिष्य, दादू के बावन शिष्य, ठीक है, जिनको बावन स्तंभ कहते हैं। दादू दयाल जी के कितने शिष्य थे? बावन शिष्य थे, जिनमें से लालदास जी इनमें शामिल नहीं था। और इन बावन शिष्यों को ही बावन स्तंभ कहते हैं, बावन स्तंभ कहते हैं। जैसे सूरदास, गरीबदास, मिस्किनदास, रज्जब, बखना, बालिंद, माधवदास, ये सभी के सभी दादू दयाल जी के शिष्य थे, लेकिन लालदास जी इनसे संबंधित बिल्कुल भी, बिल्कुल भी नहीं है। चलिए तो सर चलिए सातवां प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। सातवां प्रश्न कह रहा है कि नवल संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पे है? नवल संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पे है? बिल्कुल पूछ सकता है भाई, पूछ सकता है। एग्जामिनर का क्या है? जोधपुर में है सर। कहाँ पे है? जोधपुर में। वेरी गुड, आपका राइट आंसर है जोधपुर, ठीक है। चलिए तो ऐसे आपसे पूछ सकता है कि नवल संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पे है? जोधपुर में है, ठीक है।
और प्रवर्तक पूछ ले कि नवल संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे, तो नवल संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे ये खुद थे। कौन? नवलदास। कौन थे? नवलदास जी ही इनके प्रवर्तक थे। नवलदास जी ही नवल संप्रदाय के प्रवर्तक थे, ठीक है। और इनका एक ग्रंथ भी है, नवलदास जी का ग्रंथ है जिसको नवलेश्वर अनुभव वाणी कहते हैं। क्या कहते हैं? नवलेश्वर, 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 नवलेश्वर अनुभव वाणी, नवलेश्वर अनुभव वाणी। अब मेरे से लिखा नहीं जा रहा, आप सुन लो, ठीक है। नवलेश्वर अनुभव वाणी इनका प्रसिद्ध ग्रंथ है। चलिए तो चलिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। अगला प्रश्न है कि राजस्थान के नरसिंह, अरे सर नरसिंह के नाम से तो वो प्रसिद्ध है, कौन प्रसिद्ध है भाई, कौन है, कौन है? बिल्कुल कवि दुर्लभ जी हैं। राजस्थान के नरसिंह से संबंधित तो अपने कवि दुर्लभ जी फेमस है, वर्ल्ड फेमस है, ठीक है। और ये का ये प्रश्न आप चाहे पेपर उठाकर देख लो, सीटी जो ग्रेजुएशन वाली हुई थी 8 तारीख जनवरी का महीना था और 2023 साल थी और शिफ्ट नंबर 1 थी, ठीक है, उसमें पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो आपसे उपाधि भी पूछ सकता है, अरे संतों की उपाधि भी पूछ सकता है आपसे, ठीक है। तो याद रखना नरसिंह, नरसिंह नाम से, राजस्थान के नरसिंह के नाम से कवि दुर्लभ जी को जाना जाता है, ठीक है। और वागड़ की मीरा के नाम से आप सबको पता है गौरी बाई को जाना जाता है। राजस्थान के कबीर के नाम से आप सब पूछ सकता है तो दादू दयाल जी को जाना जाता है। मत्स्य मीरा के नाम से, बिल्कुल बिल्कुल मत्स्य मीरा के नाम से भी आपको पूछ सकता है कि मत्स्य मीरा कौन है, तो मत्स्य अपने अलवर धौलपुर, ठीक है, सॉरी अलवर भरतपुर, इन जिलों से संबंधित है, ठीक है। तो मत्स्य मीरा, मत्स्य मीरा समान, समान बाई को, किसको? समान बाई को कहा जाता है मत्स्य मीरा, ठीक है। मत्स्य मीरा उपाधि समान बाई की है, ठीक है। और वागड़ का धनी तो माऊजी है अपने, कौन है? माऊजी। और राजस्थान की राधा तो सबको पता है मीराबाई है। और कलयुग का वाल्मीकि पूछ सकता है, कलयुग का वाल्मीकि, तो कलयुग का वाल्मीकि अपने हरिदास जी हैं। कौन भाई? हरिदास जी। चले चलो तो चलो, ये रहे संत हरिदास जी आपका वेट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 9 पर। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है कि संत हरिदास जी किस संप्रदाय के संस्थापक थे? तो हरिदास जी के बारे में अभी बात, अभी बात की थी, कलयुग का वाल्मीकि है। एक बात तो यहाँ से नोट कर लो कि कलयुग, कलयुग का, कलयुग का क्या है ये? कलयुग का वाल्मीकि, वाल्मीकि, कलयुग का वाल्मीकि कौन है? संत हरिदास जी है, संत हरिदास जी है, ठीक है। लेकिन पूछ रहा है कि संप्रदाय के संस्थापक थे, यानी कि संत हरिदास जी किस संप्रदाय के संस्थापक थे? तो संत हरिदास जी प्यारे साथियों निरंजनी, जिसको निरंजनी, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे, ठीक है, संत हरिदास जी। और इनका मूल नाम पूछ रहे हैं, इनका मूल नाम क्या था? तो हरि सिंह सांखला था। कौन था? हरि सिंह सांखला, हरि सिंह, हरि सिंह, हरि सिंह सांखला, सांखला, हरि सिंह सांखला इनका क्या था? मूल नाम था संत हरिदास जी का, संत हरिदास जी का, ठीक है। और इनको राजस्थान का वाल्मीकि कह दीजिए, राजस्थान का कलयुग का वाल्मीकि कह दीजिए, ठीक है, ये इस नामों से पुकारा जाता था, ठीक है, ठीक है। चलिए तो चलिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। दसवां प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय संत मावजी के द्वारा स्थापित किया गया था? तो संत मावजी के द्वारा कौन सा संप्रदाय, संत मावजी के द्वारा कौन सा संप्रदाय स्थापित किया गया था? बिल्कुल दोस्तों, निष्कलंकी संप्रदाय। कौन सा? निष्कलंकी संप्रदाय अपने संत मावजी के द्वारा स्थापित किया गया था निष्कलंकी संप्रदाय। ठीक है, चलिए इसके बारे में एक एक बाल की नोक में से बाल की खाल निकालते हैं। चलिए चलिए तो निष्कलंकी संप्रदाय संत मावजी से संबंधित है। संत मावजी, अरे संत मावजी आपका जन्म कब हुआ था? आपका जन्म 1714 को हुआ था। कब हुआ था? 1714 को हुआ था। ठीक है, ठीक है, इनके पिता थे और इनका जो मावजी हैं ये ब्राह्मण परिवार से थे। किस थे? ब्राह्मण परिवार से थे। और जिनके पिता हैं उनका नाम था दा, एक मिनट रुको। हाँ तो साथियों, तो संत मावजी का जो जन्म था वो 1714 में हुआ था। ठीक है, और ये ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे। इनके पिता का नाम क्या था? दाल रूमसी। क्या था? दाल, दाल रूमसी, दाल रूमसी इनके पिता का नाम था। ठीक है, दाल रूमसी इनके पिता का नाम था। इनकी माता का नाम केसरबाई था। क्या था? केसरबाई, केसरबाई इनकी माता का नाम था, केसरबाई। ठीक है, किनका, किनकी माता का नाम? संत मावजी की माता का नाम। ठीक है, ठीक है, चलें। और, और ये एक बात यहां से याद रखना कि संवत सत्रह सौ चौरासी माघ शुक्ल को बेणेश्वर धाम की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। ठीक है, कब? संवत सत्रह सौ चौरासी को माघ शुक्ल को, माह की शुक्ल को बेणेश्वर धाम की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। ठीक है, और हिंदू के दसवें अवतार, हिंदू के दसवें अवतार, हिंदू धर्म के जो दसवें अवतार थे जिनको कल्कि का अवतार माना जाता है, ठीक है, जिनको कल्कि का अवतार माना जाता है, जिनका मंदिर साबला में है, ठीक है, पूंजपुर, बेणेश्वर, दालालावाला, डूंगरपुर। ठीक है, ये बातें आपको यहां से याद रखनी है। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है कि अगला प्रश्न कह रहा है कि वाद विवाद शैली में लिखे गए ग्रंथ चोपड़ा किससे संबंधित है? अरे सर अभी तो बात की थी वाद विवाद के बारे में, अभी तो बात की थी चोपड़ा ग्रंथ तो अपने किससे संबंधित है? बिल्कुल निष्कलंक संप्रदाय से है, निष्कलंक संप्रदाय से है। और निष्कलंक संप्रदाय के संस्थापक कह दीजिए, ठीक है, चीफ मिनिस्टर कह दीजिए, कौन थे? संत मावजी थे, संत मावजी थे। ठीक है, चले तो चलिए इसके बारे में तो पहले ही पढ़ लिया। चलिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। बारहवां प्रश्न कह रहा है कि राजस्थान के कौन से सम, राजस्थान के कौन से समुदाय के लिए वन एवं वन्य जीव संरक्षण उनके धार्मिक अनुसंधान का भाग बन गया है? तो भाई ऐसा करने वाले गुजर तो हो नहीं सकते, सैरिया भी नहीं हो सकते, राजपूत तो कतई नहीं हो सकते, विश्नोई जरूर हो सकते हैं। ठीक है, विश्नोई थे, कौन थे? विश्नोई थे, जो वन एवं वन्य जीव प्राणी संरक्षण यानी कि इनको बचाने के चक्कर में अपना बलिदान त्याग कर सकते हैं। और ये प्रश्न रीट लेवल वन, रीट लेवल वन तेईस जुलाई 2022 को पूछा गया प्रश्न है, तेईस जुलाई 2022 को पूछा गया प्रश्न है। तो वृक्षों में वन्य जीवों की रक्षा के लिए विश्नोई संप्रदाय, विश्नोई संप्रदाय जाम्भोजी को इसके जो जनक माना जाता है वो जाम्भोजी को माना जाता है। ठीक है, तो जाम्भोजी को विश्व के पर्यावरण आंदोलन के प्रथम प्रेरणा या फिर जनक माना जाता है तथा इन्हें पर्यावरण वैज्ञानिक संत भी कहा जाता है। ये विश्नोई संप्रदाय से संबंधित है। कौन है? जाम्भोजी। कौन? जाम्भोजी। ठीक है, इनको पर्यावरण संत भी कहा जाता है, पर्यावरण संत भी कहा जाता है या पर्यावरण वैज्ञानिक संत भी कहा जाता है। और जाम्भोजी विश्व के प्रथम संत थे जिन्होंने हरे पेड़ों को नहीं काटना और पशुओं की हत्या न करने जैसे उपदेश दिए थे। ठीक है, ठीक है, चलिए तो चलिए अगला प्रश्न है।
चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है प्यारे साथियों, अगला प्रश्न कह रहा है कि मुकाम पर प्रसिद्ध है। मुकाम किसके लिए प्रसिद्ध है? तो मुकाम दोस्तों, मुकाम आपको पता है मुकाम किसके लिए प्रसिद्ध है? मुकाम अपने, मुकाम अपने जाम्भोजी के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ पे समाधि ली थी मुकाम। मुकाम कहाँ पे? मुकाम तो अपने बीकानेर में है, बीकानेर में जहाँ पे संत जाम्भोजी ने क्या ली थी, संत जाम्भोजी ने क्या ली थी, समाधि ली थी। और ये अपने विश्नोइयों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? विश्नोइयों के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है और अगला प्रश्न इतना इंटरेस्टिंग है कि राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी, हंसा देवी और लोहट जी था। तो बता दीजिए राजस्थान के ऐसे कौन से लोक देवता थे जिनकी माता का नाम तो क्या था, हंसा देवी, पिता का नाम लोहट जी था। तो ऐसे तो कौन थे? तो ऐसे तो एक ही थे, उनका नाम है जाम्भोजी। और जाम्भोजी के बारे में इतनी बातें तो हमने याद कर ली, बहुत सारी बातें याद कर ली। और एक दो बातें और याद कर लीजिए कि इनका जो जन्म हुआ था वो जन्माष्टमी को हुआ था, जो भादवा कृष्ण अष्टमी आती है उसी को ही जन्माष्टमी कहते हैं। और अब कुछ ही दिनों में आने वाली है। और कब हुआ था इनका जन्म? विक्रम संवत 1508 ईस्वी में। और कहाँ पे हुआ था? कहाँ पे हुआ था? पीपासर। कहाँ पे हुआ था? पीपासर नागौर में हुआ था, पीपासर नागौर में हुआ था। और मुकाम, मुकाम, मुकाम कहाँ पे है? बीकानेर में, ठीक है। मुकाम बीकानेर में क्या हुआ था? इनका समाधि है, ठीक है, ठीक है। पिता का नाम लोहट जी पंवार, ये क्योंकि ये राजपूत थे, ठीक है। माता हंसा देवी, ठीक है। और इनके गुरु कई बार पूछ सकता है कि जाम्भोजी के गुरु कौन थे? तो गुरु गोरखनाथ थे। कौन थे? गुरु गोरखनाथ, गुरु गोरखनाथ थे इनके गुरु, ठीक है। और भर्तृहरि जी के भी गुरु यही थे, गोरखनाथ जी, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न क्या कर रहा है कि किस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से 29 नियमों का पालन करते हेतु जोर दिया? यानी कि ऐसे कौन से समाज सुधारक थे जिन्होंने अपने शिष्यों से 29 नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया कि भाई आपको 29 नियमों का पालन करना ही करना होगा। और यही प्रश्न दोस्तों, यही प्रश्न आपका Rajasthan police constable, चाहे तो आप पेपर उठाकर देख लो, 15 जुलाई 2015 को पूछा गया था। कब पूछा गया था? 15 जुलाई 2015 को पूछा गया था कि किस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से 29 नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया था, और वो थे जाम्भोजी। भाई जाम्भोजी से प्रश्न पढ़ते हैं, इसलिए मैंने जाम्भोजी से संबंधित ज्यादा ज्यादा जोर दिया है, ठीक है, ठीक है। चलिए तो चलिए जाम्भोजी से सब सा, सारी बातें जानते हैं, ठीक है। चलिए तो चलिए फिर अगला प्रश्न आपकी आपके इंतजार में खड़ा है। अगला प्रश्न कह रहा है कि खालसा, खालसा, खाकी, नागा राजस्थान के किस संप्रदाय के भाग हैं? तो खालसा हो गया, खाकी हो गया, नागा हो गया, ये अपने दादू पंथ के हैं। किसके हैं? दादू पंथ के, दादू पंथ यानी कि जो दादू संप्रदाय है उससे संबंधित है, ठीक है, ठीक है। यानी कि दादू पंथ की 5 शाखाएं हैं और ये 5 में से 1 2 3 शाखाएं हैं, ठीक है। दादू पंथ की कितनी शाखाएं हैं? 5 शाखा हैं, पांच शाखा हैं, आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। पहली शाखा, पहली शाखा कौन सी थी? पहली शाखा खालसा, चलिए खालसा, ठीक है। दूसरी शाखा कौन सी थी? खाकी, ठीक है। और तीसरी शाखा कौन सी थी? नागा, नागा। और चौथी बता दीजिए, चौथी शाखा कौन सी थी? तो उत्तरादे, कौन सी थी? उत्तरादे, उत्तरादे। और लास्ट एंड फाइनल शाखा कौन सी थी? वो थी, वो कौन सी थी? स्थानधारी। कौन सी थी? स्थानधारी, स्थानधारी, ठीक है। एक दो तीन चार पांच, ठीक है, ठीक है। और इसको ही शायद विरक्त भी एक थी, विरक्त, विरक्त शाखा, विरक्त, विरक्त, विरक्त भी एक शाखा थी, ठीक है। ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। और दादू दयाल को राजस्थान का कबीर कहा जाता है, ठीक है। चलिए, हाँ, राजस्थान का कबीर कहने वाले कौन थे? तो मोतीलाल मेनारिया के द्वारा, ठीक है। मोतीलाल मेनारिया दादू दयाल को राजस्थान का कबीर कहते थे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है कि राजस्थान के कौन से संत बीकानेर के कतरियासर से संबंधित हैं? तो राजस्थान के ऐसे कौन से संत हैं जो बीकानेर के कतरियासर से संबंधित हैं? तो बीकानेर के कतरियासर से संबंधित कौन थे? कौन थे? वो थे सिद्ध, यानी कि जसनाथ जी। कौन थे? सिद्ध जसनाथ जी, ठीक है। ये अपने बीकानेर के कतरियासर से संबंधित थे और ये निर्गुण भक्ति विचारधारा के पर, ठीक है। और ये प्रवर्तक थे सिद्ध जसनाथ जी, ठीक है। और जसनाथ यानी कि ये जसनाथ संप्रदाय से संबंधित थे, ठीक है। जसनाथ, जसनाथ संप्रदाय से संबंधित थे ये, ठीक है। कौन? जसनाथ जी, ठीक है। इनका जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी को हुआ था, चौदह सौ बयासी ईस्वी को हुआ था। और कब हुआ था? देव उठनी ग्यारह को हुआ था। कब हुआ था? देव उठनी ग्यारस, ठीक है, ठीक है। और इनकी पीठ है, ये पीठ अपने कतरियासर बीकानेर में इसकी पीठ है। चलिए अगला प्रश्न है कि दादू दयाल के निधन के बाद दादू पंथ का उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया गया? तो दादू दयाल के निधन के बाद दादू पंथ का जो उत्तराधिकारी था, उत्तराधिकारी था ये अपने किसे नियुक्त किया गया था दोस्तों? तो ये इसमें से तो, इसमें से तो कोई है नहीं, शायद मिसप्रिंट हो गया, गरीबदास जी में नहीं है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ, मिस्किन दास। किसको? मिस्किन, मी से किन, मिस्किन दास, मिस्किन दास जी, मिस्किन दास जी को नियुक्त किया गया था दादू पंथ का उत्तराधिकारी दादू दयाल जी के बाद, ठीक है। ये इसका राइट आंसर आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है, अगला प्रश्न कि जीवन भर दूल्हे के वेश में रहते हुए दादू के उपदेशों का बखान करने वाले संत कौन से थे? तो जीवन भर, जीवन भर दूल्हे के वेश में रहते हुए दादू के जो उपदेश थे उनका बखान करने वाले जो, जो संत थे वो कौन थे? वो थे रज्जब जी। कौन थे? रज्जब जी। ये दूल्हे के वेश में थे ये रज्जब जी। कौन थे? रज्जब जी। इनका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। रज्जब जी आजीवन दूल्हे के वेश में रहे दोस्तों, आजीवन दूल्हे के वेश में रहे थे, ठीक है। ये ब्याह करने जा रहे थे और बीच में इनको दादू दयाल जी मिल गए और इन्होंने इनको ऐसा उपदेश दिया, इनके ऐसे कान भरे कि ये हमेशा के लिए दूल्हे के वेश में रहकर दादू के उपदेशों का बखान करने लगे, ठीक है, ठीक है। ये दादू दयाल जी के शिष्य थे। इनकी पीठ सांगानेर में है और सांगानेर आपको पता है रज्जब जी की पीठ है वो कहाँ पे है? सांगानेर में है, सांगानेर में है और सांगानेर आपको पता है जयपुर में है, ठीक है। इसके अलावा इनके उपदेश रज्जब वाणी, श्रृंगी इस नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। और इनके पंथ को जो इनका जो पंथ था, ठीक है, उसको रज्जब पंथ कहते हैं, ठीक है। और इनके भी रज्जब जी के भी दस शिष्य हुए थे। कितने? दस शिष्य। आपसे पूछ सकता है कि रज्जब जी के शिष्य कौन कौन से थे, तो दस शिष्य थे। ऐसा नहीं पूछेगा कौन कौन से थे, ठीक है, ऐसा पूछेगा कि कितने शिष्य थे, तो दस शिष्य थे।
चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, तो मध्यकालीन, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत कौन थे? तो मध्यकालीन मेवात आपको पता है, मेवात अलवर, भरतपुर, धौलपुर इस साइड में आता है, ठीक है। तो मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत आपको पता है लालदास जी थे, और लालदास जी अपने कहाँ के थे? बिल्कुल ठीक है, ये लालदास जी अपने अलवर के थे। लालदास जी संप्रदाय के, लालदास जी संप्रदाय के प्रवर्तक थे लालदास जी, ठीक है। मुख्यतः मेव जाति के लोग इनके अनुयायी थे, ठीक है। प्रमुख ग्रंथ है इनका लालदास की चेतावनियां, ठीक है, लालदास की चेतावनियां इनका प्रमुख ग्रंथ है, ठीक है। और दारा शिकोह इनसे मिले थे, ठीक है, जो दारा शिकोह थे, दारा शिकोह, दारा शिकोह इनसे मिले थे, ये बात भी आपको, आपको यहाँ से याद रखनी। और हिंदू मुस्लिम एकता पर इन्होंने जोर दिया था, ठीक है। तो चलिए इक्कीसवां प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। इक्कीसवां प्रश्न कह रहा है कि राजस्थान के संत पीपा के गुरु कौन थे? भाई संत पीपा, भाई संत पीपा के बारे में आपको पता है, संत पीपा के बारे में पढ़ा भी आपने, लेकिन ये प-, ये पढ़ा है क्या आपने कि संत पीपा के गुरु कौन थे? तो गुरु थे इनके रामानंद जी, welcome, ठीक है। कौन थे? रामानंद जी, ठीक है। संत पीपा के गुरु रामानंद से दीक्षा ग्रहण किया था, यानी संत पीपा के गुरु कौन थे? रामानंद थे, और रामानंद से ही इन्होंने दीक्षा ग्रहण की थी। और ये निर्गुण भक्ति परंपरा को अपनाया इन्होंने, संत पीपा ने निर्गुण भक्ति परंपरा को अपनाया। गागरोन के शासक थे कौन? संत पीपा जी, बिल्कुल गागरोन के शासक थे, ठीक है। और दर्जी समुदाय के आराध्य, ये दर्जी समुदाय के, ये जो संत पीपा है अपने, ये दर्जी समुदाय के आराध्य देवता माने जाते हैं। दर्जी समुदाय के, दर, दर्जी, दर्जी समुदाय होता है, उनके आराध्य हैं, ठीक है। इन्होंने, इन्होंने अपने दर्जी का काम किया था संत पीपा ने, इसलिए दर्जी, दर्जी जो समुदाय है इनको अपना आराध्य मानती है, ठीक है। चेतावनी जो की रचना इन्होंने की थी, ठीक है। टोड़ा टोंक में पीपा जी की गुफा है, कहाँ पे? टोंक में, टोंक, टोंक के अंदर भी टोड़ा में, ठीक है, इनकी गुफा है, ठीक है। और समदड़ी कहाँ पे? बाड़मेर। गागरोन कहाँ पे? झालावाड़। मसूरिया कहाँ पे? जोधपुर में इनके मेले आयोजित होते हैं, ठीक है। समदड़ी गागरोन मसूरिया, समदड़ी गागरोन मसूरिया, समदड़ी गागरोन मसूरिया में इनके मेले आयोजित होते हैं, ठीक है। चलिए बाईसवां प्रश्न कह रहा है कि संत दरियाव जी द्वारा राम स्नेही संप्रदाय की शाखा स्थापित कहाँ की गई थी? तो संत दरियाव जी है और राम स्नेही संप्रदाय से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो राम स्नेही संप्रदाय की जो शाखा स्थापित की थी संत दरियाव जी द्वारा, वो रैण में की थी। कहाँ पे की थी? रैण में की थी। कहाँ पे? रैण में, रैण, ठीक है। संत दरियाव जी रैण में की थी इन्होंने शाखा स्थापित। रैण कहाँ पे है? रैण अपने नागौर में है। कहाँ पे है? नागौर जिले में है रैण, ठीक है। और इनका जन्म था, जन्म संत दरियाव जी का जैतारण पाली में हुआ था और मृत्यु इनकी रैण नागौर में हुई थी, ठीक है। आपसे पूछ सकता है संत दरियाव जी के माता पिता कौन थे? तो पिता थे मानजी और माता थी गीगण। माता कौन थी? गीगण थी और पिता माऊजी थे, ठीक है, ठीक है। और हिंदू मुस्लिम समन्वय की भावना पर इन्होंने, अ, यानी कि जोर दिया था, हिंदू मुस्लिम एकता पर, ठीक है। चलिए तो कुछ प्रश्न और रह गए अपने, इनको भी कंप्लीट कर लेते हैं। इससे अपना टॉपिक ज़्यादातर 50 या फिर 70% अपना टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और भी कुछ प्रश्न रहेंगे बनेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। वैसे तो अपन एक एक डिटेल में पढ़ रहे हैं इन, इनके बारे में, तो शायद यहीं से ही आएगा एक दो प्रश्न जो भी बनेगा आपका, ठीक है। तो तेईसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना मीराबाई की है? तो भाई मीराबाई की रचना आपको पूछ रहा है कि मीराबाई की रचना कौन सी है, तो मीराबाई की रचना तो इनमें से पदावली है, ठीक है। पदावली मीराबाई की रचना है। और मीराबाई के बारे में आपसे प्रश्न पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है कि राजस्थान की राधा है मीराबाई, ठीक है, राजस्थान की राधा है मीराबाई, ठीक है।
और ये सगुण भक्ति से संबंधित है। किस भक्ति से? सगुण भक्ति, सगुण भक्ति से संबंधित है मीरा, मीराबाई, ठीक है। और इनकी रचना आपसे पूछ सकता है तो पदावली इनकी प्रमुख रचना है। राग गोविंद, जिसको गीत गोविंद का टीका नाम से जानता है, ठीक है, टीका के नाम से, गीत गोविंद का टीका के नाम से जानते हैं, इसको राग गोविंद भी कहते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए तो फिर इन, हाँ एक प्रश्न और पूछ सकता है कि मीरा महोत्सव कहाँ पे है, कहाँ मनाया जाता है? तो आश्विन पूर्णिमा को, ठीक है, आश्विन पूर्णिमा को चित्तौड़गढ़ में मीरा महोत्सव मनाया जाता है। चलिए चौबीसवां प्रश्न कह रहा है कि राजस्थान के किस संत द्वारा सत्यभामा जी नु रूषण की रचना की गई? तो सत्यभामा जी नु रूषण की रचना किस संत के द्वारा की गई थी? तो यह संत मीराबाई के द्वारा ही की गई थी। सत्यभामा, सत्यभामा नु रूषण, सत्यभामा, सत्यभामा जी, सत्यभामा जी नु रूषण की रचना अपने मीराबाई के द्वारा ही की गई थी, ठीक है। मीराबाई के बारे में आपने पढ़ लिया। चलिए तो अब लास्ट एंड फाइनल प्रश्न की तरफ चलते हैं। और प्रश्न फाइनल प्रश्न कह रहा है कि अष्टछाप कवि मंडली का संगठन किया। अष्टछाप, अष्टछाप कवि मंडली का संगठन किसने किया? तो अष्टछाप कवि मंडली का संगठन आपसे पूछ ले तो किसने किया था? तो इसके बारे में आपसे पूछ ले तो आपको बताना है विट्ठल नाथ ने किया था। किसने किया था? विट्ठल नाथ ने किया था अष्टछाप कवि मंडली का संगठन, ठीक है, ठीक है। चलिए तो ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। अरे यानी कि अष्टछाप कवि मंडली का संगठन किसने किया था? ये अष्टछाप कवि मंडली कौन थे? चलिए इनके बारे में आपको समझा देता हूँ। तो अष्टछाप कवि मंडली ये कौन थे? विट्ठल दास जी के चार शिष्य थे। विट्ठल दास जी के चार शिष्य थे। विट्ठल दास जी के चार शिष्य थे। और इनमें से कौन कौन से थे? इनमें से एक तो अष्ट कौन था? एक तो अष्ट, दूसरा कवि, दूसरा कवि और तीसरा छाप, ठीक है, और चौथा मंडली, ठीक है, मंडली। इसलिए इसको अष्टछाप कवि मंडली का संगठन कहते हैं, ठीक है। यानी कि चार शिष्य थे इसके, इसलिए इसको अष्टकवि छाप मंडली के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो चलिए प्यारे साथियों, तो ये थे आपके 25 प्रश्न। आपके 25 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हुए नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बताकर जाना। और चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, आप ही के लिए ये आपका चैनल बना हुआ है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों में भी शेयर करो। कैसी लगी आपको ये मेहनत मेरी, नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बताकर जाना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।